क्या आपने कभी सोचा है कि क्यूं एक चलती हुई एम्बिलेंस जैसे जैसे आपकी ओर बढ़ती है उसके साइरेन की पिछ बदलती हुई प्रतीत होती है वास्तव मैं साइरेन की पिछ में कोई परिवर्तन नहीं होता आप जो अनुभव करते हैं वो एक परसीव्ड साउंड शिफ्ट है जिसे डॉपलर एफेक्ट की नाम से जाना जाता है सोर्स और अब्जर्वर के बीच होने वाले रेलेटिव मोशन के कारण वेव यानी तरंग की फ्रिक्वेंसी में महसूस होने वाले परिवर्तन को डॉपलर एफेक्ट कहते हैं दालाब के पानी में चलते हुए किसी कीडे दवारा बनने वाली वेव्स में या फिर किसी चलती हुई एंबुलेंस की साउंड वेव्स में जब कोई वेव प्रड्यूस करने वाला अबजेक्ट किसी फिग्स पॉइंट या अबजर्वर की तरफ आता है या उससे दूर जाता है तो डॉपलर एफेक्ट देखने को मिलता है आबजेक्ट के सामने वाली वेव्स कंप्रेस हो जाती है और उसके पीछे की वेव्स फैल जाती है यहाँ पर डॉपलर एफेक्ट चलती हुई एंबुलेंस के साउंड वेवस सबही तरफ एक समान है जब ambulance आगे बढ़ती है तब भी uniform sound waves प्रेड्यूस करती है लेकिन इसके आगे की ओर sound waves कंप्रेस होने लगती है जिससे wave की frequency बढ़ जाती है इसलिए किसी observer की ओर आती हुई ambulance के siren की sound उससे high pitch पर सुनाई देगी जैसे ही ambulance पास से होकर दूर जाती है तो siren की sound waves फैलने लगती है इस तरह waves की frequency कम हो जाती है और observer को उसकी आवाज पहले के मुकाबले एक lower pitch पर सुनाई देती है तो यही वज़ा है जब एक ambulance किसी observer के पास आकर दूर जाती है तो उसे siren की sound की pitch high से low होती हुई सुनाई देती है कर दूर जाती है